फ्रेंड्स ये क्वेश्चन है एक्सरसाइज 13.3 से क्वेश्चन नंबर वन। हमारे पास एक मेटालिक स्फीयर है जिसका रेडियस है 4.2 सेंटीमीटर। इस स्फीयर को मेल्ट करके रिकास्ट किया गया है एक सिलेंडर में जिसका रेडियस 6 सेंटीमीटर है। हमें सिलेंडर की हाइट फाइंड करनी है। तो ऐसे क्वेश्चंस में जब भी हम एक सॉलिड से दूसरे सॉलिड में कन्वर्ट करते हैं तो उसमें उनका जो वॉल्यूम है, मीन्स वॉल्यूम ऑफ स्फीयर जो है equals to volume of cone के बराबर होगा और यहाँ से हम इसकी जो हाइट है उसकी फाइंड कर लेंगे। तो हमारे पास आएगा वॉल्यूम ऑफ कोन होता है पाई आर स्क्वायर एच और वॉल्यूम ऑफ हेमीस्फीयर होता है फोर बाई स्फीयर है ये four by three pi r cube. तो आर मैं कैपिटल लिख लेता हूँ यहाँ पे। दोनों की वैल्यूज अगर मैं सब्स्टिट्यूट करूँ, यहाँ से वैल्यू फाइंड करूँ तो मेरे पास एच आ जाएगा four pi r cube over pi r square. Pi के साथ पाई कट गया तो यहाँ पे मेरे पास आ गया ये फोर इंटू जो आर हमारे पास है ये है four point two, four point two into four point two into four point two over जो ये रेडियस है वो है सिक्स इंटू सिक्स और यहाँ पे थ्री भी आएगा, फोर बाई थ्री, तो ये थ्री आ गया। अब मैं इसकी कटिंग कर देता हूँ तो ये सिक्स से कट जाएगा, सिक्स सेवन ज़ा होते हैं forty two, zero point seven, ये सिक्स से भी कट जाएगा ज़ीरो पॉइंट सेवन और ये थ्री से कट जाएगा वन पॉइंट फोर। जो मल्टीप्लाई करेंगे four into zero point seven, zero point seven और वन पॉइंट फोर तो आंसर आएगा two point seven four four centimetre इसकी हाइट आ जाएगी। ये इसको हम लिख सकते हैं टू पॉइंट सेवन फोर सेंटीमीटर जो आपकी बुक के बैक में आंसर है, इसका आंसर है। Thank you.